हेलो एवरीवन, रात के करीबन एक बज रहा है, बच्चों के लगातार मैसेज आ रहे हैं और एक नहीं बहुत सारे मैसेज जो बच्चे पढ़ाए हुए थे, जिनको मेरा प्रॉमिस किया हुआ था कि तेरा 630 के ऊपर, 640 पे, 650 पे तेरे को ये कॉलेज मिलेगा, ये कॉलेज मिलेगा। बहुत सारे, पूरा देश आज सो रहा है लेकिन बहुत सारे परिवार आज नहीं सो पा रहे हैं। या मैं कहूँ ऐसे बच्चे जो अपने मदर फादर को ये बताने में झिझक रहे हैं कि उन्होंने पहले कह दिया था कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, या उसके पेरेंट्स ने भी कह दिया था कि बच्चा हमारा मेडिकल कॉलेज मिल जाएगा, डॉक्टर बन जाएगा, उन परिवारों के ऊपर क्या बीत रही होगी। और ये परिवार चलो एक हो जाए, दो हो जाए, वो तो ठीक है, लेकिन मतलब दाल में थोड़ा काला हो तो चले, लेकिन पूरी दाल ही काली है। मतलब मैं आपको एक से सौ के अंदर रैंक के अंदर गड़बड़ी बताऊं तो बहुत सारी गड़बड़ी है। तो आप सोचो यार, एक से सौ में इतनी गड़बड़ी है तो सौ से पांच सौ में कितनी होगी, और पांच सौ से हजार में कितनी होगी, पांच हजार में कितनी होगी, दस हजार तक की रैंक में कितनी होगी, पच्चीस हजार तक गवर्नमेंट कॉलेज मिल रहा है उसमें कितनी होगी। जिसने दिन रात जमीन बेचकर दिन रात मेहनत करी, अपने बच्चों को पढ़ाया, और उसका तीसरा ड्रॉप था, चौथा ड्रॉप था, पांचवां ड्रॉप था, किसी का पहला दूसरा था, उनके ऊपर क्या बीत रही होगी। यार सीधी बात है, आज हम नहीं बोलेंगे, आज हम बच्चों के साथ नहीं रहेंगे, तो मुझे बताइए कब साथ देंगे बच्चों को। हमें बच्चों के साथ आना पड़ेगा और उनका हर टाइम साथ देना पड़ेगा, क्योंकि पढ़ा के भी क्या कर लेंगे। चलो अभी तो ये रिजल्ट आ गया इनका है, लेकिन ये बताइए इस साल 27 लाख बच्चे बैठे हैं, 27 लाख बच्चे। अब अगली साल वो 30 लाख बच्चे और तैयारी कर रहे होंगे, उनके ऊपर क्या बीत रहा होगा कि मेरे टाइम क्या हुआ। उनकी एक ही क्वेश्चन आ रहा है कि मेरा वाला रिजल्ट कैसा होगा। सर आप बताओ, 720 में ही दिक्कत आ रही है उसको अच्छे कॉलेज में पहुंचने में, 715 में ही एम्स दिल्ली नहीं मिल रहा है। एक बार तो ये लग रहा था कि जो शुरू में आया था कि शुरुआती रुझानों में ऐसा आया कि भैया दिल्ली एम्स भी नहीं मिलेगा 720 वालों को, पर बाद में क्लियर हुआ और उसके बाद पता लगा कि हाँ 67 बच्चे ऐसे हैं जिनके 720 में से 720 हैं। इससे पहले कभी नहीं हुआ, ना ऐसा कोई रिजल्ट आया। तो क्या अचानक रातों रात बच्चे इतने इंटेलिजेंट हो गए? और पेपर भी इतनी इजी, इजी नहीं था कि सब सात सौ, 700 के ऊपर ही रैंक, मतलब 700 नंबर लेके आए तो भी उसकी रैंक इतनी ज्यादा आ रही है। 706 के ऊपर 750 रैंक है, 700 के ऊपर 1700 रैंक है। तो यार क्या रातों रात इतने इंटेलिजेंट हुए, या कोई ऐसा प्रकृति में ऐसा बादाम मिला जो खिलाया गया?
तो बच्चे इतने इंटेलिजेंट हो गए। बार बार करेक्शन विंडो या फॉर्म भरने के लिए बार बार विंडो खुल रही है एजेंसी की कि दोबारा फॉर्म भरिए, एक ही सीरीज के बच्चे आ रहे हैं, मतलब चल क्या रहा है। आप देखिए, इससे पहले कभी नहीं हुआ। मैं तो एक से सौ के बीच की गड़बड़ी बता रहा हूं। ये आपके सामने है, ये एनटीए का प्रूफ है। आप, आप देख सकते हैं इसके अंदर कि एक ही सीरीज है, समझ में आ रहा है? सौ, दो सौ सत, दो सौ तीस, सत्तर, दस, वन सिक्स एट, ये एक सीरीज है जिसमें खुशबू है, हरियाणा से बिलोंग करती है, फर्स्ट रैंक है। इसके बाद क्रिस है, same series two three zero seven zero, same series है, क्रिस हरियाणा से बिलोंग करती है। सेम सीरीज है लक्ष्य, दिल्ली से बिलोंग करते हैं, एक ही हरियाणा, दिल्ली, एनसीआर, गुड़गांव। अंजलि जी हैं, हरियाणा से बिलोंग करती हैं। टू थ्री जी जानवी राजस्थान से बिलोंग करती हैं, बॉर्डर एरिया राजस्थान है हरियाणा का। प्रतीक है, सजमारा हरियाणा से हैं, विशाखा हरियाणा से हैं, यश कटारिया हरियाणा से हैं। मतलब ये सारे बच्चे हरियाणा से ही हैं। सर एक राजस्थान से, अरे वो वही का आधा बॉर्डर तो हरियाणा का राजस्थान है और आधा कल्चर राजस्थान में हरियाणा का ही चलता है। झुंझुनू, चूरू, हनुमानगढ़, गंगानगर सब ये। तो एक बात समझो, ये है, यदि पहलवानी की बात होती, मैं ये नहीं कह रहा हूं हरियाणा ने टॉप रैंक भी प्रोड्यूस करी है, पीछे भी टॉप दिए, एआईआर फर्स्ट दी थी, ठीक है ना, इससे पहले भी बहुत रिजल्ट दिए हैं, लेकिन एक ही सीरीज के और एक साथ बच्चे, ऐसा तो कभी नहीं हुआ आजाद भारत में। यदि पहलवानी की बात करता कि ये सारे मेडल लेके आए तो मैं बात मान लेता, मैं लड़ लेता उनके लिए कि पहलवान हरियाणा से ही हैं। गेम में, स्पोर्ट्स में कोई मेडल लेके आने होते, मैं लड़ लेता सब कुछ कि हरियाणा से ही हैं। लेकिन यार ये तो साफ ही दिख रहा है, मतलब सत्तर रैंक में इतना घपला हुआ है रिजल्ट के अंदर। तो आप सोचो सत्तर तक की में इतना घपला हो गया तो दो सौ में हुआ होगा, फिर पांच सौ में, फिर हजार में, फिर पांच हजार में, फिर दस हजार में, फिर पंद्रह हजार में, बीस हजार में। तो यार जो बच्चा छह सौ पचास लेके आया था, छह सौ पचपन लेके आया था, उसने क्या बिगाड़ा था? उसने भी तो मेहनत इतनी करी थी ना जितनी इन बच्चों ने करी है। उसके भी ऐसे ही सपने थे ना जो इसके परिवार के। तो ये बात हमें सोचनी पड़ेगी और आज हम बच्चों का साथ नहीं देंगे तो ये आगे से आगे बढ़ता ही रहेगा। इतना बड़ा घपला इसके अंदर मतलब हो गया है और सब लोग बिजी हैं। इससे पहले भी मैं आपको बता रहा हूं ये हुआ क्यों, पता है जब पेपर आउट होने की खबरें आई थी, मैंने एक वीडियो बनाया था, पूरा यहां भरा हुआ था, इतने डॉक्टर्स पकड़े गए, इतने ये पकड़े गए, ये बहुत सारे मीडिया है, लेकिन उस दौरान सब आंख बंद करके बैठे रहे, गलतियों पे गलतियां, गलतियों पे गलतियां, गलतियों पे गलतियां करते रहे। आज ये परिणाम है कि एक ही सीरीज के बच्चे इंडिया के सबसे टॉप कॉलेज एम्स दिल्ली में जाएंगे, एक ही सेंटर, एक ही सीरीज और एक ही स्टेट। मैं किसी का पर्सनल कोई विरोधी नहीं हूं, मैं भी वहीं से बिलोंग करता हूं, लेकिन सच को सच बोलेंगे। चलो सर, ये तो कोइंसिडेंट आ गया, और ये क्या है? एक ऐसा बच्चा है जिसके 718 मार्क्स आ गए। चलो एक क्वेश्चन छोड़ा उसने तो 716 आ जाते हैं, एक गलत किया तो 715 आ जाते हैं। 718 नंबर कैसे आ सकते हैं? जिसने रिजल्ट बनाया कुछ तो पढ़ाई भी करी होगी उसने, कैसे पॉसिबल है? एक के 719 आ रहे हैं। ऐसी कौन सी मैथ पड़ी होगी जो ऐसी कैलकुलेशन करके ऐसे मार्क्स आ गए होंगे? मुझे दुख उन बच्चों का है यार, उन बच्चों का दुख है जो आज मैसेज कर रहे हैं, अभी मैसेज कर रहा है, बता दो सर एक बात कि मेरे 656 पे मार्क्स पे मुझे कॉलेज मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कंफर्म कर दो सर। मैं आपको बता रहा हूं, जनरल कैटेगरी 656 बच्चे के नंबर भी हैं, अभी मैसेज कर रहा है सर आप तो 100% बता दीजिए मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्या जवाब दें हम? 656, अरे 720 में से 656 मार्क्स आने के बाद उसके ये हालात, समझ रहे हो? तो हम, मैं पर्सनली आपको कह रहा हूं, मैं SKC Sir, पूरी हमारी टीम भी आप लोगों के साथ थे, हैं और रहेंगे। मैं आगे से ही मैसेज कर रहा हूं बच्चों को कि आप चिंता मत करिए, जहां कहीं भी जरूरत पड़ेगी हम वहां खड़े मिलेंगे, लेकिन इस तरीके से सारे सपनों को जलते हुए नहीं देखा जा सकता। आज बताइए 656 वाला, यदि मेरे को क्लास में कोई पूछता था ना सर कि मेरे 640 आ रहे हैं तो मैं, ए, ए, मैं मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, तो मैं उसको डांटता था कि तेरे आगे तो तू मजे ले रहा है आज, है ना, बाकी बच्चों के। आज वही बच्चे कह रहे थे आप क्लास में डांटते थे सर, उनके साथ क्या चल रहा है? मतलब ऐसा क्या इंटेलिजेंस आ गई कि 720 कभी 2 के आते थे, कभी 4 के आए, कभी 1 के आया। अरे यार ऐसा कैसे पॉसिबल है कि 67 बच्चे 720 में एक ही सीरीज के सारे बच्चे आ रहे हैं, एक सेम स्टेट से आ रहे हैं, 718, 719 और टॉप 100 के अंदर ये घपले हैं। मेरे को तो ये चिंता होती है कि बाकी रिजल्ट में कितना है। मैं सभी लोगों से अपील करूंगा, मेरा नहीं सभी लोगों से, जितने भी शिक्षाविद हैं उन सभी को साथ देना चाहिए बच्चों का, उनके साथ खड़े रहना चाहिए हर तरीके से। जो भी इस रिजल्ट में करेक्शन हो सकते हैं या बच्चों के लिए जो भी कर सकते हैं, मेरी हाथ जोड़ के सभी शिक्षाविद से अपील है कि हम लोगों को बच्चों का बहुत साथ देना चाहिए अभी, और हम लोग जीतेंगे। बच्चों जितने भी 650 वाले भी रो रहे हैं, 655 वाले रो रहे हैं, हम जीतेंगे। आप लोग बिल्कुल चिंता ना करें, ठीक है। कल जो भी आपको अपडेट और मिलेगी हम लोग अपडेट देंगे। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, ये बातें एनटीए तक पहुंचे, जहां पहुंचानी है वहां बात पहुंचे और इन बच्चों के साथ न्याय हो, ठीक है। दूसरा, हम लोगों ने एक मुहिम स्टार्ट करी इस साल। वो मुहिम ये स्टार्ट करी है, ये सपने थे देखो बच्चों के, मैं बच्चों के ये सपने दिखाता था कि देख तू यहां जाएगा, इतना अच्छा हम कंटेंट पढ़ा रहे हैं। मैंने ऐसे फोटोएं ले रखी थी उन बच्चों के लिए कि भाई बताओ ये अपना पढ़ते टाइम ये करना, ये ऐसे फोटोएं जो इंडिया की टॉप कॉलेजेस हैं सबकी फोटोएं ऐसे दिखाता था। हमने एक और मुहिम स्टार्ट कर रखी है कि ऐसे जो गरीब बच्चे यार जो पढ़ नहीं पा रहे हैं उनके लिए केवल हम लोग, हमारी टॉप टीम, सारे बैच, सारे टेस्ट सीरीज, सब कुछ जितना भी पढ़ाने का neet के लिए जितना भी ज़रूरी है वो सब हम लोग इस प्राइस में आजकल दे रहे हैं। अनअकैडमी ने एक बहुत ही बड़ी मुहिम स्टार्ट कर रखी है। ना हम इसमें एक्स्ट्रा कोई क्रैश कोर्स लेंगे, इसमें क्रैश कोर्स है, इसमें सारे बैच हैं, एक बैच नहीं है, सारे ही बैच हैं। इसमें एक एजुकेटर नहीं है, अनअकैडमी में 100 एजुकेटर हैं तो 100 के 100 का ही इसमें है, समझ रहे हो। जितने एजुकेटर हैं वो हैं, उसके जितने भी बैच हैं सब इसी के अंदर हैं। सर टेस्ट सीरीज भी इसी में है, मॉक टेस्ट भी इसी में है, डेली प्रैक्टिस इसी में है, सारे, अ, पीडीएफ वगैरह सब इसी में है, सब कुछ इसी में दे रखा है। जो टेंथ से इलेवंथ क्लास में आ रहे हैं बच्चे, ऐसे गरीब तबके के बच्चे, उनको बहुत हायर क्वालिटी एजुकेशन केवल इसी प्राइस में। समझ में आ रहा है? आप किसी बड़ी सिटी में जो आएंगे वो 3 लाख रुपए लग जाएं, 4 लाख रुपए लग जाएं, लेकिन इसी के अंदर, ठीक है। मेरी मेंटोरशिप में आना चाहते हैं कि सर आप गाइड करेंगे तो एक कोड होता है, वो आपसे पूछा जाएगा तो SKC लाइव है। हमारी सारी टीम, जितनी भी टीम है सब की सब, ये अनअकैडमी स्मार्ट, इनका सबका आपको एक्सेस मिलेगा। सुपर 6 टीम जिसने आज मैंने नाम बताए थे, 15 प्लस ऐसे बच्चे हैं जो कि 700 प्लस लेके आए एक छोटे से बैच से। इस पूरी टीम का समझ में आ रहा है? और अक्सर हम ऑफलाइन पढ़ना चाहते हैं आपसे, तो ऑफलाइन की भी बैच का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है जिसमें पंद्रह हजार है। हमारा कोटा सेंटर, हमारा Patna centre, Indore centre, Gwalior centre, Delhi centre, सबका एक्सेस मिलता है। पंद्रह हजार रुपए में ऑनलाइन के सारे बैचेस, सारे ऑफलाइन के बैचेस भी मिलते हैं। पंद्रह हजार में, केवल पंद्रह हजार में ऐसे डिजिटल बोर्ड पे खड़े होकर पढ़ाने वाले बैचेस केवल फिफ्टीन में। सारे नोट्स आएंगे, सब कुछ मेंटोर मिलेंगे, सब कुछ आपको एक एक चीज गाइड करेंगे। लेकिन बात आज के दिन इस चीज की है, इस पर हम लोग जरूर, इस पे सब लोग एकजुट होकर बच्चों का साथ दें। और हम लोग, मैं आपको बता रहा हूं, डेफिनेटली इसके ऊपर जीतेंगे, जो ये बात है। चलिए कल आपसे मिलता हूं, रूबरू होता हूं, क्या इस पे एक्शन होता है। मैंने सब जगह इसको डाल रखा है, जितने भी आपके पास टेलीग्राम है, सोशल मीडिया, फेसबुक, इंस्टाग्राम, जो भी चलाते हैं वहां पर ये वीडियो को जरूर शेयर करने। शुभ रात्रि, एक बजा हुआ है। बहुत बहुत धन्यवाद।